Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो my dear friends, आज आपके साथ जुड़े हैं हमारे Economy of Rajasthan के ऊपर डिस्कशन करने के लिए। ये हमारा इंट्रोडक्टरी लेक्चर है और इसके अंदर हमारी जो Economy of Rajasthan है उसके Basic features को समझने वाले हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला ये लेक्चर हमारा एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। बहुत सारे फिगर्स, फैक्ट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे जो कि एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आइए अपने डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं, राजस्थान के बारे में जानकारी आपके साथ शेयर करते हैं। तो सबसे पहले भी यहाँ पे बताया गया एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट कि राजस्थान का ज्योग्राफिकल एरिया जो है it is 3.42 lakh square kilometre and it is the largest state in the country in terms of area. हमारे north western part of the country में ये सिचुएटेड है। तो हमारा ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये आपका ईस्ट है और ये आपका वेस्ट है। तो राजस्थान कौन से पार्ट में देखने को मिल रहा है? ये आपको नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में देखने को मिल रहा है। And it is surrounded by the states of, कौन सी स्टेट्स इसे सराउंड कर रही हैं? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश यहाँ पे इसे सराउंड कर रहे हैं नॉर्थ ईस्ट से। मध्य प्रदेश जो है यहाँ पे इसे सराउंड कर रहा है, ये मध्य प्रदेश है आपका। And Gujarat in the south west, तो ये आपका गुजरात है जो कि साउथ वेस्ट में इसे सराउंड कर रहा है। It also has a long international frontier with Pakistan, तो यहाँ पे हमारा पाकिस्तान के साथ भी इसका बॉर्डर बन रहा है। फिजियोग्राफिकली बात करें तो स्टेट को चार मेजर रीजन्स में हम यहाँ पे डिवाइड कर सकते हैं। कौन कौन से रीजन्स हैं ये आपके? वेस्टर्न डेजर्ट, जो आपका वेस्टर्न पार्ट है बेसिकली स्टेट का, this is the desert region. और यहाँ पे इसके अलावा आपको देखने को मिलते हैं barren hills, rocky plains and sandy plains. इसके अलावा यहाँ पे आपको अरावली हिल्स भी देखने को मिलते हैं, अरावली हिल्स देखने को मिलते हैं, running south west to north east from Gujarat and ending in Delhi. Eastern plains, तो ईस्टर्न एरिया में आपको यहाँ पे प्लेन्स भी देखने को मिलते हैं। और साउथ ईस्टर्न प्लेट्यू, तो ये आपका साउथ ईस्टर्न प्लेट्यू भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। State has varied climatic conditions ranging from ranging from semi arid to arid. Arid मतलब सूखा पड़ता है। एडमिनिस्ट्रेटिवली यहाँ पे सात डिवीजन है और आपके 33 डिस्ट्रिक्ट्स हैं राजस्थान के अंदर। राजस्थान का मैप आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप राजस्थान के मैप को यहाँ पे देखेंगे तो अगेन यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके ज्योग्राफिकल डिवीजन्स को, जैसा आपको ऑलरेडी हमने बताया कि आपका ये तो है जी वेस्टर्न डेजर्ट वाला रीजन और आपका ये जो है this is the Aravalli region जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा ये आपका है ईस्टर्न प्लेन्स वाला रीजन, ये आपका साउथ ईस्टर्न प्लेट्यू वाला रीजन जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। This is the semi arid region, यानी कि ये वाला तो एरिड है मतलब बहुत सूखा पड़ेगा यहाँ पे, और ये है सेमी एराइड मतलब कम सूखा पड़ेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं राजस्थान का पॉलिटिकल मैप, तो आप सब आसानी से देख रहे हैं कि पाकिस्तान यहाँ पे है, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल, दिल्ली को तो खैर ये टच नहीं कर रहा, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और यहाँ पे है आपका मध्य प्रदेश और इधर आपका है गुजरात। तो ये है राजस्थान का पॉलिटिकल मैप, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स को आप यहाँ पे भी देख सकते हैं।
चलिए अब है हमारे पास की इंडिकेटर्स ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। तो यहाँ पे सबसे पहले बताया गया ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट के बारे में। देखो अगर हम पूरे कंट्री का जीडीपी मा, मापते हैं ना, तो स्टेट लेवल पे हम हर स्टेट का GSDP gross state domestic product मापते हैं। तो हम इसे कांस्टेंट प्राइसेस पे भी देख सकते हैं और करंट प्राइसेस पे भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम कांस्टेंट प्राइसेस पे देखते हैं तो हमारा जीएसडीपी 2020-21 के अंदर कितना है, ये है जी आपका, ये सारी फिगर्स आपकी जो है वो आपकी रुपीस करोड़ के अंदर है, ये आपको यहाँ पे बता रखा है। तो 643222 करोड़ जो है वो हमारा है जीएसडीपी एट कांस्टेंट प्राइसेस, और करंट प्राइसेस पे है 957912। और अगर ग्रोथ रेट की बात करें तो ग्रोथ रेट यहाँ पे पिछले साल से हमारा नेगेटिव में आ गया growth rate minus six point six one and minus four point one one, पिछले साल था 5.03 और 8.38 पॉजिटिव के अंदर। तो यहाँ पे नेगेटिव ग्रोथ जो है एक चिंता की बात बन चुकी है। अगर बात करें सेक्टोरल कंट्रीब्यूशन का कि अलग अलग सेक्टर का क्या कंट्रीब्यूशन है हमारी ग्रॉस स्टेट वैल्यू एडेड के अंदर, तो एग्रीकल्चर सेक्टर का आपको ये कंट्रीब्यूशन दे रखे है 29.45% और यहाँ पे इंडस्ट्री का है 28.15 और सर्विसेज का है 42.4%। तो सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन आपको यहाँ पे सर्विसेज सेक्टर का देखने को मिल रहा है। चलिए अगर देखें हमारा कंट्रीब्यूशन करंट प्राइसेस पे, तो करंट प्राइसेस पे भी सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन आपका एग्रीकल्चर आपका सर्विसेज का ही है और फिर एग्रीकल्चर और आपके इंडस्ट्री आते हैं। अगर हम बात करें नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट की, तो ऊपर हमने देखा था जीएसडीपी, अब ये है आपका नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो ग्रॉस में से अगर हम अपना डेप्रीसिएशन वगैरह घटा देते हैं ना, तो फिर हम नेट पे पहुंच जाते हैं। तो हमारे फिक्स्ड एसेट्स वगैरह का जो डेप्रीसिएशन है उसे घटा दे तो हम यहाँ पे नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट पे पहुंच जाते हैं, ये उससे थोड़ा कम होने वाला है। और यहाँ पे अगर देखें तो इसकी पोजीशन भी यहाँ पे बता रखी है। पर कैपिटा इनकम अगर हम देखें तो पर, पर कैपिटा इनकम राजस्थान की कांस्टेंट प्राइसेस पे, पर कैपिटा इनकम का मतलब है कि पर पर्सन हमारी कितनी कमाई है। राजस्थान की इनकम को हम राजस्थान की पॉपुलेशन से डिवाइड कर देते हैं, तो पर पर्सन हमारी कितनी कमाई है पता चलता है। कांस्टेंट प्राइसेस पे 72,297 और करंट प्राइसेस पे आपकी है 109,386, यानी कि 1,09,000 समथिंग। तो यहां पे आप देख सकते हैं ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट को, ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट आप यहां पे देख रहे हैं कांस्टेंट प्राइसेस पे और करंट प्राइसेस पे आपको अलग अलग ईयर्स की कंपैरेटिव पिक्चर दे रखी है और जीएसडीपी का ग्रोथ रेट भी बता रखा है। जैसे कि आपको बता रहे थे, अब ये ग्राफ आपको नीचे जाता दिख रहा है, हमारा जो ग्रोथ रेट है वो हमें नेगेटिव जाता हुआ दिख रहा है। और इसके अलावा यहाँ पे कुछ और की इंडिकेटर्स आप देख सकते हैं। ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन की अगर हम बात कर रहे हैं तो उसकी पिक्चर 2020-21 को तो अवेलेबल नहीं है, लास्ट ईयर की यहाँ पे अवेलेबल है। इंडेक्स फॉर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन की बात करें तो वो यहाँ पे हमें ये फिगर दे रखी है। टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन की बात करें तो ये आपकी लाख एमटी में ये आपकी फिगर्स है, तो दिस फिगर आपको यहाँ पे दे रखी है। इंडेक्स फॉर इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की बात करें तो इसकी फिगर भी आपको यहाँ पे दे रखी है और ये पिछले साल से आपका इंडेक्स जो है यहाँ पे कम हुआ है, तो आपकी इंडस्ट्रियल सेक्टर में 2020-21 में गिरावट आई होगी।
चलिए यहाँ पे राजस्थान को इंडिया के साथ कंपेयर किया हुआ है, इंडिया के साथ राजस्थान को कंपेयर किया हुआ है। एक बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए पिक्चर है जो कि ध्यान में रखने वाली है। ज्योग्राफिकल एरिया को अगर देखें हम यहाँ पे, तो यहाँ पे राजस्थान का ज्योग्राफिकल एरिया है 3.42 और इंडिया का है 32.87। तो लगभग लगभग 9 से 10% के बीच में ये निकल कर आएगा कि राजस्थान इंडिया का अप्रोक्सीमेटली 9 टू 10% एरिया जो है वो कवर कर रहा है। पॉपुलेशन की बात करें तो इंडिया की पॉपुलेशन 121 करोड़ है, ये सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग डाटा लिया गया है यहाँ पे, और राजस्थान की है 6.85। तो यहाँ पे पॉपुलेशन के पर्सपेक्टिव में बात करें हम यहाँ पे, तो पॉपुलेशन का लगभग अराउंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कम से कम 4 या 5% जो है वो कंट्रीब्यूट कर रहा है। तो यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी हमारी कम होने वाली है। तो आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी की फिगर्स आप देखेंगे तो इंडिया की पॉपुलेशन डेंसिटी ज्यादा है और राजस्थान की पॉपुलेशन डेंसिटी आपकी कम है। This is population per square kilometre. और यहाँ पे decadal growth rate of population देखेंगे वो भी आप देख सकते हैं कि इंडिया के अंदर इस डेकेड में 2001 से 2011 के बीच में 17.7% से पॉपुलेशन बढ़ी थी, बट राजस्थान के अंदर जो है पॉपुलेशन और ज्यादा तेजी से बढ़ी, 21.3% से बढ़ी। तो राजस्थान में पॉपुलेशन बहुत तेजी से बढ़ रही है, बहुत ज्यादा पॉपुलेशन हो रही है राजस्थान के अंदर, और ये एक इंपॉर्टेंट इशू है राजस्थान के लिए टैकल करने के लिए। Urban population to total population की रेशियो देखें तो इंडिया में 31% है और राजस्थान में अराउंड 25% है। तो ये दिक्कत की बात है कि अर्बन पॉपुलेशन राजस्थान में कम है और ज्यादातर रूरल पॉपुलेशन है। शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन इंडिया में 16.6% और राजस्थान के अंदर है 17.8%, यानी कि राजस्थान के अंदर ज्यादा प्रपोर्शन है शेड्यूल कास्ट की, और ऐसे ही शेड्यूल ट्राइब्स की भी ज्यादा प्रपोर्शन है। सेक्स रेशियो की बात करें यहाँ पे फीमेल्स पर थाउजेंड मेल्स की, तो इंडिया की 943 है एज पर सेंसस 2011, बट राजस्थान की है 928। चाइल्ड सेक्स रेशियो की बात करें, यानी कि हमारे अप टू 6 इयर्स तक के बच्चों की अगर हम सेक्स रेशियो यहाँ पे देख रहे हैं तो वो हमारी इंडिया के 919 है और राजस्थान की और भी कम है 888। तो ये थोड़ी सी आपके लिए चिंता की बात है। चलिए तो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहे हैं कुछ और इंडिकेटर्स। तो अगर लिटरेसी रेट की बात करें तो इंडिया का लिटरेसी रेट जो है इट इज 73%, बट राजस्थान का ये कम है, अगेन चिंता की बा, बात है। अगर बात करें मेल लिटरेसी रेट की तो इंडिया का 80.9% है और राजस्थान का 79.2 है। और फीमेल लिटरेसी बात लिटरेसी रेट में मेन चिंता की बात है क्योंकि इंडिया का ये 64.6 है बट राजस्थान का ये केवल 52.1 है। वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन रेट की बात करें, यानी कि कितनी परसेंटेज पॉपुलेशन हमारी वर्कफोर्स में पार्टिसिपेट कर रही है, तो इंडिया के 39.8 है और राजस्थान की ये ज्यादा है, जो कि अच्छी बात है कि ज्यादा लोग वर्कफोर्स का पार्ट बने हुए हैं। बर्थ रेट की हम बात कर रहे हैं, बर्थ रेट की बात करें तो ये आपकी पर थाउजेंड पॉपुलेशन देख रहे हैं हम, इंडिया का 20 है और राजस्थान का 24 है, तो इसका मतलब क्या है कि राजस्थान में ज्यादा तेजी से पॉपुलेशन आपकी बढ़ने वाली है। और ऐसे ही डेथ रेट आपका इंडिया का 6.2 है और राजस्थान का थोड़ा सा कम है 5.9, तो डेथ्स राजस्थान में कंपैरेटिवली कम है एज कंपेयर टू इंडिया, तो अगेन पॉपुलेशन आपकी बढ़ेगी। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट यहाँ पे थोड़ी सी चिंता की बात है, इंडिया का 32 है पर राजस्थान में ज्यादा इन्फेंट्स की डेथ हो रही है।
ऐसी मैटरनल मोर्टेलिटी रेट भी एक चिंता की बात है क्योंकि इंडिया का 113 है और राजस्थान का 164 है, यानी कि ज्यादा मदर्स की डेथ यहाँ पे देखने को मिल रही है। और यहाँ पे लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ की हम बात करें तो हमारे यहाँ पे इंडिया के अंदर 69.4 है और राजस्थान के अंदर है 68.6, 68.7। तो अब बात करते हैं स्टेट इकोनॉमी की। देखो स्टेट इकोनॉमी के बारे में जानना है तो दो मेन इंडिकेटर्स आपके हैं, जीएसडीपी और पर कैपिटा इनकम, और ये ऑलरेडी हम आपके साथ ब्रीफली डिस्कस कर भी चुके हैं। आपको मैंने बता भी दिया कि जीएसडीपी आपका स्टेट इनकम होता है और पर कैपिटा इनकम जो है आपकी हम निकालते हैं कि पर इंडिविजुअल हम कितने इनकम कमा रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं हमारा इंडिकेटर है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का और वेलबींग ऑफ the people का। अब यहाँ पे एक और चीज के बारे में बताया गया जो कि आपका है बैंकिंग और फाइनेंशियल सिस्टम। तो राजस्थान के अंदर एक extensive banking and financial system है। तो एज ऑन सितंबर 2020 हमारे पास यहाँ पे सात हजार छह सौ पचासी, seven six eight five bank offices हैं, ब्रांचेस हैं स्टेट के अंदर, जिसमें से आपके 4272 जो हैं पब्लिक सेक्टर के हैं, 1566 आरआरबीज हैं regional rural banks, 1489 private sector banks हैं, 7 आपके फॉरेन बैंक्स हैं और 351 आपके स्मॉल फाइनेंस बैंक्स हैं। तो यहाँ पे मेन दबदबा किसका है? आपका पब्लिक सेक्टर बैंक्स का मेन दबदबा देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं GSDP of Rajasthan and GDP of India. तो राजस्थान का एक तरफ है और इंडिया का एक तरफ है। तो यहाँ पे दोनों का हम ग्रोथ देख रहे हैं ओवर द प्रीवियस ईयर और इसकी वैल्यू भी हम यहाँ पे देख रहे हैं। ये सारी फिगर्स आपके रुपीज इन करोड़ हैं। तो हम अगर राजस्थान का शेयर देखें कि पूरे इंडिया के जीडीपी में राजस्थान का कितना शेयर है, तो ये कितना निकल कर आ रहा है, लगभग 4.9% के आसपास निकल कर आ रहा है। तो ये भी आपको यहाँ पे ध्यान में रखना चाहिए। तो ये आपकी करंट प्राइसेस पे हमने बताया। और ऐसे ही कांस्टेंट प्राइसेस पे अगर बात करें तो फिर ये आपका लगभग 4.78% निकल कर आता है। तो अप्रोक्सीमेट फिगर आपकी उतनी ही रहती है। और इसके अलावा पर कैपिटा इनकम की अगर हम बात करें तो ऑलरेडी हम देख चुके हैं पर कैपिटा इनकम को। राजस्थान की पर कैपिटा इनकम जो है वो हमारी ऑल इंडिया लेवल से कम है, जो कि थोड़ी सी दिक्कत की बात है हमारे लिए। ऐसे ही करंट प्राइसेस पे भी हम देखें यहाँ पे तो इंडिया की पर कैपिटा इनकम जो है वो इतनी है और राजस्थान की इतनी है, जो कि अगेन आपकी कम है। तो थोड़ी सी आपको चिंता की बात है कि हम राजस्थान के अंदर ज्यादा इनकम जनरेट नहीं कर पा रहे as compare to the population we are having. अब आते हैं हमारे स्टेट के डेमोग्राफिक प्रोफाइल पे। तो सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग हमारी राजस्थान की जो पॉपुलेशन है इट इज 6.85 करोड़। यहाँ पे डेंसिटी इतनी ज्यादा नहीं है क्योंकि एरिया राजस्थान का बहुत ज्यादा है। अर्बन पॉपुलेशन हमारी 1.7 करोड़ है और रूरल पॉपुलेशन हमारी 5.15 करोड़ है। तो ज्यादातर हमारी पॉपुलेशन जो है वो रूरल एरियाज के अंदर हमें देखने को मिलती है। और सेक्स रेशियो की बात करें, ऑलरेडी आपके साथ हमने डिस्कस भी किया था, राजस्थान की है 928 फीमेल्स पर 1000 फीमेल्स, जो कि इंडिया से कम है। बट यहाँ पे यहाँ पे हमें ये भी बताया गया कि अगर हम देखें रूरल एरियाज के अंदर, तो रूरल एरियाज के अंदर हमें राजस्थान की सेक्स रेशियो जो है वो कंपैरेटिवली ज्यादा देखने को मिलती है। तो रूरल एरियाज के अंदर सेक्स रेशियो ज्यादा है और अर्बन एरियाज के अंदर कम है। तो बहुत इंटरेस्टिंग सा ट्रेंड यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। लिटरेसी रेट की यहाँ पे चर्चा कर रखी है। लिटरेसी रेट आपका कंटिन्यूसली इंप्रूव किया है 1968 से 2011 तक। हालांकि नेशनल एवरेज से ये आपका कम है स्पेशली फीमेल्स के लिए, बट फिर भी यहाँ पे इंप्रूवमेंट्स हमें देखने को मिली हैं। यहाँ पे बताया है occupational structure of the labour force के बारे में। तो राजस्थान की लेबर फोर्स के बारे में बता रखा है कि हमारे पास 43.6% जो है वो राजस्थान के अंदर लेबर फोर्स है, यानी कि टोटल पॉपुलेशन का इतना परसेंटेज हमारी लेबर फोर्स का पार्ट बनी हुई है। इसके अंदर आपके मेन वर्कर्स भी आते हैं और मार्जिनल वर्कर्स भी आते हैं। देखो मेन वर्कर्स वो हैं जिन्होंने छह महीने या उससे ज्यादा काम किया, मार्जिनल वर्कर्स वो हैं जो कि छह महीने से कम काम कर रहे हैं किसी की एक्टिविटी में। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारे पास अलग अलग वर्कर्स के अंदर जो प्रीडोमिनेंस है वो किसकी है, यहाँ पे हम, हमें किसकी देखने को मिल रही है, एग्रीकल्चर वर्कर्स की देखने को मिल रही है। आप देख रहे हो कल्टीवेशन में और एग्रीकल्चर में ज्यादातर हमारे जो वर्कर्स है वो यहाँ पे जुड़े हुए। पिक्चर थोड़ी क्लियर नहीं है बट आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे देखते हैं strong and weak points about the economy of Rajasthan. Strong points हमारे पास क्या है कि राजस्थान के अंदर बहुत सारी मिनरल वेल्थ है, बहुत से मिनरल्स राजस्थान में देखने को मिलते हैं। केटल वेल्थ बहुत अच्छी है, handicraft, carpet, textile, gems and jewellery, readymade garments, यहाँ पे बहुत अच्छा एक्सपोर्ट पोटेंशियल है। और राजस्थानी एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो इंडिया और अब्रोड में भी हमारे फेमस है, यानी कि राजस्थान से काफी एंटरप्रेन्योर्स निकले हैं। बस चिंता की बात यह है कि राजस्थान छोड़कर बाहर जा रहे हैं, बाहर काम कर रहे हैं, तो इनको वापस से राजस्थान में बुलाने की जरूरत है। अगर बात करें वीक पॉइंट्स की, तो वीक पॉइंट्स क्या है राजस्थान इकोनॉमी के, तो पानी की शॉर्टेज है, फेमाइंस, ड्राउट्स और स्कार्सिटीज, इन सबसे जूझना पड़ता है। फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर आपका एडिक्वेट है, यानी कि पावर और ट्रांसपोर्टेशन वगैरह आपका प्रॉपर नहीं है। पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस जो है काम कर रही हैं, काफी लॉसेस में काम कर रही हैं, specially in the power sector. आपका सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर वीक है, यानी कि एजुकेशन और वेल्थ फ्रंट पे आप थोड़े से वीक चल रहे हैं, हेल्थ फ्रंट पे सॉरी आप थोड़े से वीक यहाँ पे चल रहे हैं। High growth rate of population and other unfavourable demographic indicators pose a challenge for the future planners. तो हमारे पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट बहुत ज्यादा हो रहा है, जैसा अभी आपको बताया, तो ये एक चैलेंज के लिए, एक चैलेंज है हमारे फ्यूचर प्लानर्स के लिए। चलिए अब यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करते हैं main factors for slow economic progress of Rajasthan in Indian economy. हमारे राजस्थान की प्रोग्रेस इंडियन इकोनॉमी में बहुत ज्यादा क्यों नहीं हो पाई, राजस्थान में क्या क्या इकोनॉमिक लेवल पे दिक्कतें हमें देखने को मिल रही हैं, उनकी डिस्कशन आपके साथ कर रहे हैं। तो कहा कि प्लानिंग की जब हमने शुरुआत करी 1951 से, तभी राजस्थान का इकोनॉमिक बेस जो था बहुत ही खराब था। तो हमारी शुरुआत बहुत ही नीचे लेवल से हुई, तो हम इंप्रूव तो करें बट उतने ज्यादा इंप्रूव नहीं कर पाए।
ज्योग्राफिकल और फिजिकल कंडीशंस यहाँ पे एडवर्स हैं। तो कहा गया कि हमारे यहाँ पे 60% से ज्यादा तो डेजर्ट एरिया ही है, तो इसलिए यहाँ पे ज्योग्राफिकल कंडीशंस ऐसी हैं कि डेवलपमेंट थोड़ी सी मुश्किल हो गई है। पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट जो है वो ज्यादा है, तो हमने आपको बताया कि राजस्थान का पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो रहा है 2001 से 11 का, वो इंडिया के ओवरऑल से ज्यादा रहा है। तो इससे क्या होगा कि हमारे पास पर कैपिटा अवेलेबिलिटी रिसोर्सेज की घट जाएगी, एक दिक्कत की बात है। राइजिंग लेबर फोर्स, पॉपुलेशन बढ़ी है तो उससे लेबर फोर्स भी आपकी बढ़ रही है और उनको ज्यादा जॉब्स चाहिए, वो जॉब्स क्रिएट करना एक चैलेंज बन गया है, नहीं तो अनएम्प्लॉयमेंट हमारे राजस्थान में बढ़ती जाएगी। डिपेंडेंस है एग्रीकल्चर की बहुत हाई मानसून के ऊपर, यानी कि बारिशों पे हम डिपेंड करते हैं। अपने इरिगेशन फैसिलिटीज जो है कम है, ग्राउंड वाटर लेवल जो है स्टेट का वो भी डिप्लीट होता जा रहा है, specially because of continuous droughts वगैरह। और सॉइल इरोजन जो है एक इंपॉर्टेंट इशू बन चुका है, हवाएं बहुत तेज चलती हैं, सॉइल को उड़ा देती हैं, और आपकी जो कैटल की अनकंट्रोल्ड ग्रेजिंग है वो भी सॉइल की जो टॉप फर्टाइल लेयर है उसे रिमूव कर रही है। सोशल बैकवर्डनेस, यहाँ पे सोशल बैकवर्डनेस भी ज्यादा है, लिटरेसी लेवल हमारे कम है, तो ये भी एक चिंता की बात है। Lack of financial resources, state के पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज ज्यादा नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन नेटवर्क राजस्थान का नेशनल एवरेज से पीछे चल रहा है, तो ये कुछ प्रॉब्लम्स हमें फेस करने को मिल रही हैं। इसके अलावा हमारे पास पावर शॉर्टेज का एक इंपॉर्टेंट इशू है, डिमांड और सप्लाई ऑफ पावर के बीच में एक इंपॉर्टेंट गैप यहाँ पे देखने को मिल रहा है और यहाँ पे हमें नई कैपेसिटी बढ़ानी पड़ेगी अगर हम इस गैप को ब्रिज करने का सोच रहे हैं। और नॉन कन्वेंशनल रिन्यूएबल सोर्सेज का इस्तेमाल करना पड़ेगा, solar energy, wind energy, biomass energy का इस्तेमाल करना पड़ेगा। लिटरेसी रेट की अगर हम बात करें, लिटरेसी रेट आपको बताया था मैंने कि लिटरेसी रेट हमारे पास जो है राजस्थान का नेशनल एवरेज से कम है। और यहाँ पे दिक्कत ये भी है कि रूरल फीमेल्स में पर्टिकुलरली एससी, एसटी और ओबीसी ग्रुप्स में ये लिटरेसी रेट आपका और कम हो जाता है। और साथ ही साथ हमें इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में रीजनल इनइक्वालिटीज देखने को मिलती हैं। तो जयपुर अगर आप देखेंगे बहुत सारी फैक्ट्रीज वहां पे सेटअप हैं, बट कुछ एरियाज ऐसे हैं जहां पे बहुत ही कम फैक्ट्री सेटअप हैं, तो इनइक्वालिटी है। Lack of ferrous minerals and fuels, अब यहाँ पे फेरस वाले मिनरल्स कौन से होते हैं? आयरन वाले। तो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री यहाँ पे आप डेवलप नहीं कर सकते, कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री को डेवलप नहीं कर सकते। हाँ, बाकी मिनरल्स हैं आपके पास, copper, lead, zinc, tin etcetera, उनकी इंडस्ट्रीज चल रही हैं, बट यहाँ पे कैपिटल गुड्स की आयरन एंड स्टील वाली इंडस्ट्री नहीं चल पा रही क्योंकि ये हमारे पास अवेलेबल नहीं है। Per capita plan outlay for Rajasthan was less than national average in earlier years of planning. अब यहाँ पे आपको बताते हैं बीमारू स्टेट वाला कंसेप्ट। देखो जी, हमारे इकोनॉमी के अंदर कुछ स्टेट्स को बीमारू वाला टैग दिया गया, ये आपकी बीमार स्टेट्स हैं, इनमें इनमें जो है आपकी बैकवर्डनेस ज्यादा है। तो हमारे राजस्थान को भी ये वाला टैग आपका दिया गया था। देखो बीमारू के अंदर कौन सी आ रही है? बिहार आ रहा है, मध्य प्रदेश आ रहा है, राजस्थान आ रहा है और यूपी आ रहा है। It was given on the basis of their demographic and socio economic backwardness. अब इसके अंदर ओडिशा भी इंक्लूड हो गया और इसे अब बोमारो जो है वो बोला जाता है कि ये स्टेट्स आपके सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में लैक कर रहे हैं as compare to other states in India.
तो आपको हमने बताया कि राजस्थान की पॉपुलेशन जो है वो ज्यादा ग्रोथ रेट से बढ़ रही है एज कंपेयर टू इंडिया। तो यहाँ पे क्या मेन फैक्टर्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? High proportion of married females and that too at early age. लड़कियों की बहुत जल्दी एज में शादी कर देते हैं तो फिर ज्यादा बच्चे पैदा होते हैं और पॉपुलेशन हमारी बढ़ जाती है। High fertility rate, fertility rate बहुत ज्यादा है, यानी कि हमारी जो फीमेल्स हैं बहुत ज्यादा बच्चे पैदा कर रही हैं, बहुत फर्टाइल है। Very low couple protection rate, यानी कि कॉन्ट्रासेप्टिव्स और ये फैमिली प्लानिंग मेथड्स का जो इस्तेमाल है वो कम हो रहा है स्टेट के अंदर। Very low literacy rate in females particularly in the low rural areas. तो लिटरेसी रेट कम है, इसकी वजह से फीमेल्स जो हैं वो जॉब्स पे नहीं जा रही, ये सब नहीं कर रही और घर पे बच्चे संभाल रही हैं और नेचुरली आपका पॉपुलेशन वहां पे ज्यादा हो जाता है। सोशल बैकवर्डनेस, सोशल बैकवर्डनेस है, S C S T OBC की पॉपुलेशन ज्यादा है, बहुत से लोग पिछड़े एरियाज में रह रहे हैं, हिली एरियाज में, ट्राइबल एरियाज में, डेजर्ट एरिया में रह रहे हैं। बैकवर्डनेस ज्यादा है, वो नहीं समझ पा रहे कि पॉपुलेशन ज्यादा होगी, बच्चे ज्यादा होंगे तो फिर आपको दिक्कत होगी, आपको एक स्मॉल फैमिली रखनी चाहिए, उसकी इंपॉर्टेंस को वो नहीं समझ पा रहे। और यहाँ पे पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए राजस्थान गवर्नमेंट ने कुछ मेजर्स भी लिए हैं, जैसे कि यहाँ पे अगर आपको पंचायत का इलेक्शन लड़ना है तो आपकी फैमिली साइज पर लिमिट लगाया गया है कि आपके दो बच्चों से ज्यादा नहीं होने चाहिए। और साथ ही यहाँ पे जो हमारी छोटी फैमिलीज हैं उनको प्रमोट करने के लिए बॉन्ड स्कीम भी लॉन्च की थी हमारी गवर्नमेंट ने, राज लक्ष्मी बॉन्ड स्कीम और अब न्यू शुभ लक्ष्मी स्कीम जो है वो लॉन्च की थी 2013 में। इसके अलावा फैमिली प्लानिंग को प्रमोट करने के लिए एक विकल्प स्कीम भी इंट्रोड्यूस की गई थी और 2000 के अंदर नई पॉपुलेशन पॉलिसी है जो बनाई गई थी और इट इज हमारी जो फोकस है फोर पॉइंट्स पे फोकस है। कौन से फोर पॉइंट्स हैं? Package to provide services after survey on the basis of fertility and child health, introduce qualitative reforms in the management of family planning services, prepare suitable conditions in favor of small family, make Panchayati Raj institutions, voluntary organizations, private, cooperative and other bodies partners in providing services and arousing social consciousness amongst the people for family planning. तो हमारी ये नई पॉपुलेशन पॉलिसी के फोकस एरियाज हैं। अब बात करते हैं causes for low literacy rate in Rajasthan. तो आपको बताया कि राजस्थान में literacy rate as compare to national average कम है और इसके क्या कारण है वो भी हम जान लेते हैं। तो कहा जी low literacy rates at the time of formation of Rajasthan as princely states joining it did not pay much attention on educating masses. तो जब राजस्थान बना था तभी से हमारा लिटरेसी रेट बहुत कम था और अब हम बहुत ज्यादा तो नहीं बढ़ पाए, हमने इंप्रूवमेंट करी है, इंप्रूवमेंट हुई है, बट क्योंकि हमने शुरुआत ही बहुत कम से करी थी तो हम नेशनल लेवल से पीछे रह गए। सक्सेसिव गवर्नमेंट्स ने लिटरेसी को लेकर कैंपेन्स ऑर्गेनाइज इतने अच्छे तरीके से नहीं करी।
आपके प्राइमरी स्कूल से ड्रॉप आउट हमें देखने को मिलते हैं कि बच्चों को जल्दी स्कूल से निकाल लिया जाता है, खास करके लड़कियों को, due to social and economic factors. Due to social and other reasons, not much attention has been given to educate girls, especially in the rural areas. तो आपकी जो गर्ल्स है वो डोमेस्टिक वर्क में पार्टिसिपेट कर रही हैं, फैमिलीज को असिस्ट कर रही हैं, और यहाँ पे आपकी जो फीमेल लिटरेसी रेट है वो इस वजह से कम हो गई है। प्राइमरी स्कूल्स के डर्थ भी हमें यहाँ पे, डर्थ का मतलब होता है शॉर्टेज, प्राइमरी स्कूल्स की शॉर्टेज भी कहीं ना कहीं हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है राजस्थान में, और ये भी कारण है लो लिटरेसी रेट का। तो माय डियर फ्रेंड्स, रिक्वायरमेंट है कि राजस्थान की इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए, और इसके लिए हमारे पास एक इंपॉर्टेंट एडवाइजरी काउंसिल जो कि हाल ही में कॉन्स्टिट्यूट की गई है वो है chief ministers Rajasthan economic transformation advisory council, and it has been set up under the chairmanship of Honorable Chief Minister on 7th March 2020 to act as a think tank for improving the economic financial landscape of the state. तो यहाँ पे हमारी जो काउंसिल है ये किन एरियाज पे फोकस करने वाली है, हमारी स्टेट की इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट को बढ़ाने के लिए काम करने वाली है, लोगों के लिए ज्यादा इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करें, सब तक बेसिक सर्विसेज, हेल्थ, सैनिटेशन और एजुकेशन की पहुंचा सकें, और अभी के जो इनिशिएटिव सरकार के चल रहे हैं उसको और ज्यादा बेहतर तरीके से हम कैसे इंप्लीमेंट यहाँ पे कर सकते हैं, और हमारे जो डिपार्टमेंट्स काम कर रहे हैं इन सब एरियाज के अंदर उनको भी गाइडेंस दी जाएगी और लेक्चर्स भी ऑर्गेनाइज की जा, किए जाएंगे। नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के जो आपके जाने माने स्पीकर्स हैं वो आपके important areas of economic development पे लेक्चर्स भी ऑर्गेनाइज करेंगे। चलिए, तो यहाँ पे हमारे पास एक कंसेप्ट चेक का सवाल है, dash is the largest state of India in terms of area. तो हमारे पास largest state in terms of area कौन सी है जी? हमारे पास है राजस्थान, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर यहाँ पे बनेगा। सो थैंक यू फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का डिस्कशन जहां पे हमने Economy of Rajasthan का एक बेसिक ओवरव्यू लिया, इंपॉर्टेंट पॉइंट समझे जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाले हैं। तो आइए जी इस डिस्कशन को अब कंक्लूड कर देते हैं। Bye bye, take care, all the best and keep working hard.